प्रश्न एक, मान ज्ञात करें। प्रश्न एक का पहला है अड़तालीस बटा तिरपन भागा बारह। तो अड़तालीस बटा तिरपन को बारह से भाग देना है, तो हम लिख लेंगे अड़तालीस बटा तिरपन भागा है, तो यहाँ पे हम गुना का चिन्ह देंगे तो बारह हो जाएगा एक बटा बारह, बारह को हम एक बटा बारह लिख लेंगे। ठीक है, यानी भाग का चिन्ह को हटा करके गुना का चिन्ह देंगे तो बारह को क्या कर, क्या लिखना होगा, एक बटा बारह, यानी बारह का व्युत्क्रम लिखना होगा। तो बारह यहाँ पे अंश है तो बारह हर हो जाएगा, और हर में यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक है, तो एक क्या हो जाएगा अंश। तो इस तरह लिख लेंगे अड़तालीस बटा तिरपन गुना एक बटा बारह। अब इसको भिन्न का गुना के जैसा इसको हल करेंगे तो बारह चौक अड़तालीस होता है, बारह चौक अड़तालीस, यानी इसका उत्तर आ गया चार बटा तिरपन। तो बारह से अड़तालीस हम काट सकते हैं क्योंकि गुना में है, तो कितना आ गया चार बटा तिरपन इसका उत्तर। दूसरा दो सौ बटा तेईस, दो सौ बटा तेईस भागा पच्चीस, दो सौ बटा तेईस भागा पच्चीस, तो इसको हम लिख लेंगे दो सौ बटा तेईस गुना एक बटा पच्चीस, इसको हम इस तरह लिख लेंगे, यानी पच्चीस का व्युत्क्रम लिख लेंगे यहाँ पे गुना का चिन्ह दे करके। तो पच्चीस यहाँ पे अंश में है तो पच्चीस हर में हो जाएगा, यहाँ पे बटा में कुछ नहीं है, यानी कुछ नहीं है तो एक है हर में, तो एक अंश में हो जाएगा, यानी एक बटा पच्चीस लिख लेंगे गुना का चिन्ह दे करके। तो पच्चीस से दो सौ कितना बार में कटेगा, आठ बार में, पच्चीस अठी दो सौ, यानी कितना आ गया इसका उत्तर आठ गुना एक आठ बटा तेईस, इसका उत्तर आ गया आठ बटा तेईस। तीसरा दस बटा सत्ताईस भागा पाँच, दस बटा सत्ताईस भागा पाँच, तो इसको हम लिख लेंगे दस बटा सत्ताईस गुना एक बटा पाँच, तो गुना का चिन्ह दे करके पाँच को क्या लिख लेंगे एक बटा पाँच, पाँच से दस कट गया दो बार में, यानी इसका उत्तर आ गया दो गुना एक दो बटा सत्ताईस, यानी दो बटा सत्ताईस, इसका उत्तर होगा दो बटा सत्ताईस।
चौथा प्रश्न, इक्कीस बटा तेरह, इक्कीस बटा तेरह भागा तीन, इक्कीस बटा तेरह भागा तीन, तो इसको हम लिख लेंगे इक्कीस बटा तेरह गुना एक बटा तीन, तो गुना का चिन्ह दे करके तीन का व्युत्क्रम यानी एक बटा तीन लिख लेंगे। तीन अंश में है यहाँ पे तो तीन हर हो जाएगा और बटा में कुछ नहीं है यानी एक है हर में तो एक अंश हो जाएगा, इस तरह लिख लेंगे। तो इसका उत्तर हो गया, अब देखिए तीन से इक्कीस कट जाएगा, तीन सते इक्कीस, तो इसका उत्तर हो गया सात बटा तेरह। इसका उत्तर क्या हो गया, सात बटा तेरह। प्रश्न दो, भाग दें। प्रश्न दो का पहला, बारह बटा तेरह को किससे भाग देना है, छः से भाग देना है, तो लिखेंगे बारह बटा तेरह भागा छः। तो कह रहा है भाग दें बारह बटा तेरह को छः से, क्या कह रहा है, बारह बटा तेरह को छः से भाग दें, तो बारह बटा तेरह भागा छः लिख लेंगे इस तरह से, तो हो जाएगा बारह बटा तेरह गुना एक बटा छः, इसको हम इस तरह लिख सकते हैं गुना का चिन्ह दे करके। छः यहाँ पे अंश है तो छः हर हो जाएगा और बटा में कुछ नहीं है तो एक है तो एक अंश हो जाएगा यहाँ पे, यानी बारह बटा तेरह गुना एक बटा छः लिख लेंगे। छः से बारह कट जाएगा दो बार में, यानी इसका उत्तर आ गया दो गुना एक दो बटा तेरह, दो बटा तेरह इसका उत्तर, इसका उत्तर आ गया दो बटा तेरह। दूसरा, बहत्तर बटा उन्नीस को किससे भाग देना है, तो नौ से भाग देना है। किससे भाग देना है, नौ से। तो बहत्तर बटा उन्नीस भागा नौ लिख लेंगे, तो बहत्तर बटा उन्नीस भागा, भागा का चिन्ह है तो यहाँ पे गुना का चिन्ह देंगे तो हो जाएगा एक बटा नौ, ठीक है। तो नौ अठी बहत्तर कट गया, यानी इसका उत्तर आ गया आठ बटा उन्नीस। इसका उत्तर क्या आएगा, आठ बटा उन्नीस। तो जब भाग का चिन्ह को हटा करके गुना का चिन्ह देंगे तो इसका व्युत्क्रम यानी नौ अंश में है तो नौ हर हो जाएगा, हर में कुछ नहीं है, हर में कुछ नहीं है तो एक है, तो एक अंश हो जाएगा यहाँ पे। तो इसका उत्तर क्या हो गया, आठ गुना एक आठ बटा में है उन्नीस, आठ बटा उन्नीस। तीसरा, अठारह बटा दो सौ सैंतीस, अठारह बटा दो सौ सैंतीस को छः से भाग देना है तो भागा छः लिख लेंगे। तो अठारह बटा दो सौ दो सौ सैंतीस को छः से भाग देना है तो अठारह बटा दो सौ सैंतीस भागा छः लिख लेंगे तो हो जाएगा अठारह बटा दो सौ सैंतीस गुना एक बटा छः, इस तरह से लिख लेंगे। ठीक है, गुना का चिन्ह देंगे तो छः का व्युत्क्रम यानी एक बटा छः लिखना होगा यहाँ पे। तो छः तिया अठारह कट गया, छः तिया अठारह कट गया। अब देखिए तीन से कट रहा है, तीन सत्ते इक्कीस, दो इधर गया तो सत्ताईस हो गया, तीन नंबर सत्ताईस, यानी यहाँ पे एक है सिर्फ अंश में और बटा में है उनासी, तो एक बटा उनासी इसका उत्तर होगा, एक बटा उनासी। चौथा छप्पन बटा ग्यारह, छप्पन बटा ग्यारह को किससे भाग देना है, सात से भाग देना है। तो छप्पन बटा ग्यारह भागा सात लिख लेंगे तो हो जाएगा छप्पन बटा ग्यारह गुना एक बटा सात। तो गुना का चिन्ह हम यहाँ पे देंगे तो सात का व्युत्क्रम यानी एक बटा सात लिखना होगा। सात अंश में है तो सात हर हो जाएगा और बटा में कुछ नहीं है तो एक है, तो एक क्या हो जाएगा अंश। सती अठी छप्पन काट लेंगे यानी इसका उत्तर आ गया आठ बटा ग्यारह। इसका उत्तर क्या आ गया आठ बटा ग्यारह। प्रश्न तीन, मान ज्ञात करें। प्रश्न तीन का पहला, चार बटा सात भागा चार बटा ग्यारह, चार बटा सात भागा चार बटा ग्यारह, तो इसको हम लिख लेंगे चार बटा सात गुना ग्यारह बटा चार, चार बटा सात गुना ग्यारह बटा चार। तो चार बटा सात भागा चार बटा ग्यारह है, तो भागा का चिन्ह को हटा करके गुना का चिन्ह देंगे तो क्या हो जाएगा, चार बटा ग्यारह का व्युत्क्रम यानी ग्यारह बटा चार। चार से चार खत्म हो गया, क्या बचा ग्यारह बटा सात, क्या बचा ग्यारह बटा सात। देखिए ग्यारह बचा, यहाँ पे सात बचा, तो ग्यारह बटा सात हो गया। अब ग्यारह बड़ा है सात छोटा है, तो सात से ग्यारह को भाग देंगे तो सात गुना एक सात, सात चार ग्यारह होता है तो चार शेष बचेगा, क्योंकि ग्यारह में सात गया तो चार। देखिए सात से ग्यारह को भाग दे रहे हैं तो एक हो गया भागफल, चार हो गया शेषफल, शेषफल को यहाँ पे लिखते हैं और सात को यहाँ पे लिख लेंगे, यानी एक पूर्णांक चार बटा सात इसका उत्तर होगा। दूसरा पाँच बटा तेरह भागा पंद्रह बटा छब्बीस, पाँच बटा तेरह भागा पंद्रह बटा छब्बीस, तो पाँच बटा तेरह भागा का चिन्ह है तो गुना का चिन्ह देंगे तो हो जाएगा छब्बीस बटा पंद्रह। देखिए पंद्रह बटा छब्बीस क्या हो जाएगा, छब्बीस बटा पंद्रह गुना का चिन्ह देने पे। तेरह दूना छब्बीस कट गया, पाँच तिया पंद्रह कट गया, यानी इसका उत्तर आ गया दो बटा तीन। इसका उत्तर क्या आ गया, दो बटा तीन। तीसरा दो बटा तीन भागा चार बटा सात, दो बटा तीन भागा चार बटा सात, तो दो बटा तीन भागा का चिन्ह है तो भागा का चिन्ह हटा के गुना का चिन्ह देंगे तो हो जाएगा सात बटा चार। चार बटा सात का व्युत्क्रम क्या होगा, सात बटा चार। दो दूना चार कट गया, यानी सात बटा तीन दूना छः। देखिए सात है, नीचे क्या है, तीन गुना दो यानी छः। तो भागा का चिन्ह हटा के गुना का चिन्ह देंगे तो चार बटा सात का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, सात बटा चार। तो दो से चार कट गया दो बार में, क्या बचा, सात बटा छः। अब सात को छः से भाग देंगे तो छः गुना एक छः, सात में से छः जाएगा तो एक, और छः को यहाँ पे लिख देंगे तो एक हो गया भागफल, एक हो गया शेषफल, और छः को यहाँ पे यानी जिससे भाग दे रहे हैं उसको यहाँ पे, तो एक पूर्णांक एक बटा छः इसका उत्तर होगा। चौथा प्रश्न, तिरसठ तिरसठ बटा अस्सी भागा नौ बटा दस, तिरसठ बटा अस्सी भागा नौ बटा दस, तो इसको हम लिख लेंगे तिरसठ बटा अस्सी गुना तिरसठ बटा अस्सी गुना दस बटा नौ। तो भाग का चिन्ह को हटा के गुना का चिन्ह देंगे तो क्या हो जाएगा, नौ बटा दस का व्युत्क्रम यानी दस बटा नौ। तो एक शून्य से एक शून्य कट गया, नौ सते तिरसठ, यानी इसका उत्तर हो जाएगा सात बटा आठ। इसका उत्तर क्या होगा, सात बटा आठ।